वेल्कम बैक दोस्तों कारबदर के एक और नए वीडियो में आप सभी का फिट से स्वागत है अज आप सभी के लेक्ट डीप परपल कलर की मारती सुस्की ऑल्टो एलेक्सा ही लेक्षा है हूँ लास्ट बार हमने आपको बहुत सारे ओल्टो दिखाए और बैक टू बैक तीन दिनों में तीन ओल्रेडी सोल्ड आउट होगे आप रिल्स पे चेक कर सकते हैं तीन गाड़ी ओल्रेडी सोल्ड आउट है और वैसा ही एक मॉडल फिर से आप लोग लेक्या चुके हैं 2011 का मॉड पेट्रोल ही रहता है ओल्टो आप जानते हैं डीजल में आता है नहीं पेट्रोल मोडल है पावर स्टिरिंग के साथ और गाड़ी में बहुत सारे मोडिफिकेशन है जैसे कि आप सब क्रोम देख सकते हैं उसके बाद रूफ रेल्स विल कवर्स एचे सार्प प्लेड़ में बहुत अच्छे कंडिशन में गाड़ी में लेकिन 30-35% टायर्स है गाड़ी में थोड़ दिन चल जाएंगे उसके आपको रुप्लेस कराने होंगे और आगे यहां पर आपको एक निया आला लाइट्स मिलेगा आपको मैं इसका सेटप दिखाता है एक्सलाइट का लाइट है पूरा और इजनल वाला बहुत महेंगा लाइट है कि इसका रेस्पॉंस एक बर आपको चेक कर आता हूं अभी देखिए वहां पर लाइट वाइट कुछ चालू नहीं अभी मैं स्कॉन कर लेता हूं जाब देख सेके इसका हाई भी में लो बहुत जाड़ा पावरफूल है फिर से भार की तरफ चलता हूं बाद में अंदर आएंगे अब कि अवरल कंडिशन गाड़ी का बहुत अच्छा है कि सब कुछ एकदम बढ़िया से वर्किंग है कि यहां पर इसका कैमरा लगा हुआ है इसमें कैमरा भी आफ्टर मार्केट लगा हुआ अप अंदर की तरफ चलते हैं चारों मैनुएल विंडोज है इस मोडल में वैसे भी बावर विंडोज तो आता नहीं है बारा मोडल में आता था और किलो मेंटर्स के अगर बात करों तो गाड़ी चला हुआ है एक लाख तेइस हजार किलो मेंटर जो कि बेलकुल जैनुएन है वह लाग 23 था हो दिने किलो मेंटर्स डिवर्स केमरा इधर देख सकते हैं आप वर्किंग है पूरा सोनी का मीजिक सिस्टम लगावा है दो स्टीकर्स के साथ बाकि सब कुछ वर्किंग है फीचर्स गाड़ी में कोई भी चीच का कमी नहीं यह सीव पूरा वर्किंग है पौरा वर्किंग है गाड़ी का नीचे लेमिशन मैट्स और यह बहुत अच्छे कंडिशन की मैट्स भ जोड़ा फट गया है आप अगर चाहेंगे तो इसको रिपैर भी करा सकते हैं फिर आप अगर चाहें तो रिप्लेस्मेंट अच्छा है कि यह एलसेडी में आप मुवी वगरा सब कुछ देख सकते हैं बढ़ यह से चलेगा पूरा अब मैं आपको इसका डीटेल बताता हू कि फिर जो भी होगा बेस्ट पॉसिबल रिट आपके लिए करवा के दे देंगे